स्टूडेंट्स, मैं Rajesh Kumar Yadav आप लोगों का अपने चैनल OnlineCoachingcentre में स्वागत करता हूं। जैसा कि अब तक मैंने basicenglish की टोटल बारह वीडियोस बना दी हैं और उसमें मैंने बेसिक सेंटेंस के बारे में बताया था। आज मैं आप लोगों को tense बताने जा रहा हूँ। इससे पहले जो मैंने एक से लेके बारह तक basicenglish की वीडियोस बनाई थी, उसमें मैंने सब्जेक्ट के बारे में कैसे सेंटेंस बनाए जाते हैं बताया था। tense के अंदर क्या होता है कि सब्जेक्ट के कार्यों के बारे में बताया जाता है। और इससे पहले जो एक से बारह तक की वीडियो बताई मैंने, उसमें सब्जेक्ट के कैरेक्टर, पोजीशन या उसकी विशेषताओं के बारे में बताया जाता था। तो tense और इससे पहले बनी हुई सेंटेंस में यही डिफरेंस है कि आज मैं टेंसेस में जो भी सब्जेक्ट कार्य करता है उसको हम डिफाइन करते हैं या बताया जाता है। तो इंग्लिश की ट्रांसलेशन में tense का मतलब होता है काल, और tense इंग्लिश में तीन तरह के होते हैं। एक होता है Present tense, एक होता है पास्ट tense, एक होता है फ्यूचर tense. Present tense में क्या होता है कि वर्तमान के बारे में बताया जाता है। पास्ट tense में क्या होता है, जो बीत गया या जो भूत हो गया, मतलब चला गया, उसके बारे में बताया जाता है। फ्यूचर में क्या होता है कि जो फ्यूचर में होने वाला है या कार्य करता काम कर, जो भी फ्यूचर में करेगा या बनेगा उसके बारे में बताया जाता है। ये तीनों tense इंग्लिश में क्या होता है, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। इन तीनों के फिर चार पार्ट में डिवाइड कर लीजिए। पहला होता है PresentIndefiniteTense, दूसरा हो गया कॉन्टिन्यूअस, तीसरा हो गया परफेक्ट, चौथा हो गया परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस। इसी तरीके पास्ट में भी हो जाएगा past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous. इसी तरीके फ्यूचर में हो जाएगा future indefinite, future continuous, future perfect, future perfect continuous. तो आज के टॉपिक में मैं वर्तमान का एक पार्ट लूंगा, वर्तमान tense या Present tense का Present Indefinite के बारे में पूरी डिटेल आज आपको मैं बताऊंगा। इसके बारे में पूरी वीडियो बताई जाएगी कि Present Indefinite में सेंटेंस कैसे बनते हैं और उसके सेंटेंस के बनाने के फॉर्मूले क्या हैं। तो स्टूडेंट्स, जैसा कि मैंने टेंसेस के बारे में बताया, तो tense का पहला पार्ट है PresentIndefiniteTense, Present tense में। तो Present tense में क्या होगा, Present Indefinite में क्या होता है, सेंटेंस के लास्ट में ता है, ती है, ते है। सिंपल सेंटेंस वाले एग्जाम्पल के अंदर होगा। इसमें क्या होता है, सिंपल सेंटेंस में मैंने बताया सिंगुलर सब्जेक्ट और प्लूरल सब्जेक्ट का हमेशा यूज होता रहेगा। ये मैं शुरू की वीडियोस में बता चुका हूँ सिंपल सेंटेंस क्या होते हैं और प्लूरल सब्जेक्ट क्या होते हैं। और टेंसेस के अंदर हमें आई को भी, आई को भी क्या as a plural subject use करना पड़ता है, ठीक है, mostly as a plural subject treat करेंगे या स्पेशल करेंगे, इसके लिए स्पेशली स्पेशल ट्रीट करेंगे, स्पेशली इसका अलग से कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब वगैरह लगाया जाएगा इसके साथ में। तो आई के साथ क्या होता है, एज ए हम प्लूरल सब्जेक्ट यूज़ करेंगे। तो इसमें Present Indefinite Tense के अंदर क्या होता है, लास्ट में क्या होता है, ता है, ती है, ते हैं। इसके लिए सिंगुलर सब्जेक्ट के लिए मैंने क्या बताया है, पहला फॉर्मूला बनाया हुआ है singular subject plus first form plus S या ई एस उसके साथ फॉर्म के साथ में लग जाता है, फर्स्ट फॉर्म के साथ में। अब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म क्या होती है, ये आप लोगों ने पढ़ा होगा, कोई भी क्रिया उसको क्या बोलते हैं हम, वर्ब बोलते हैं। तो वर्ब की हमें फॉर्म भी याद करनी पड़ेगी जो टेंसेज में यूज होंगी। जब कार्य होगा तो कार्य के बारे में हमें पढ़ना ही पड़ेगा और वर्ब्स हमें याद करनी पड़ेगी। तो ये सिंपल सेंटेंस का मतलब ये हुआ कि singular subject plus first form plus S या ई एस उसके साथ में लग जाता है सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में। तो सिंगुलर सब्जेक्ट पहले मैं पिछली क्लासेस में थोड़ा बहुत याद दिला देता हूँ, जैसा कि आप लोगों ने लिखा था, ही को भी ही सिंगुलर हो गया, सी सिंगुलर हो गया, इट सिंगुलर हो गया, जो भी सिंगुलर आएंगे। और इसी तरह प्लूरल में क्या आ जाएगा, दे आ जाएगा। आई को भी प्लूरल की तरह से यूज करेंगे, वी को भी प्लूरल की तरह से यूज करेंगे, तो ये प्लूरल हो गया। दीज हो गया, प्लूरल में आ जाएगा। या कोई भी इस वाले सिंगुलर सब्जेक्ट में क्या कोई भी नेम, एनी नेम भी जो होगा वो भी क्या होगा, एक नेम, वो भी सिंगुलर सब्जेक्ट की तरह से यूज होगा। तो सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा, एक से ज़्यादा नाम प्लूरल के साथ में यूज होगा, प्लूरल फॉर्म में यूज होता है। तो singular subject plus first form plus S या ई एस वर्ब के साथ में लग जाता है किसमें, सिंगुलर सब्जेक्ट में। इसी तरह plural subject plus first form, इसमें एस या ई एस नहीं लगेगा और उसके बाद ऑब्जेक्ट लग जाता है। जैसे कि एग्जांपल बताया है, वह क्या हो गया, सिंगुलर, तो वह खेलता है। तो इस फॉर्मूले के हिसाब से क्या होगा, सिंगुलर सब्जेक्ट की जगह हमने क्या यूज कर लिया, वह। और खेलने की वर्ब क्या होती है, प्ले। अब इसमें क्या लगेगा, एस, तो उसके साथ में एस लग गया या ई एस। तो इसके लिए मैं बताऊंगा एस कहाँ लगेगा और ई एस कहाँ लगेगा, इसके लिए थोड़ा बहुत मैं भी समझाऊंगा आप लोगों को। लेकिन प्लूरल सब्जेक्ट में क्या होता है, एस और ई एस, ये जो लगा है एस और ई एस नहीं लगता सिंपल सेंटेंस में। तो वे खेलते हैं, तो वे क्या हो गया, वे का मतलब हो गया दे, और खेलने का क्या हो जाएगा, खेलते हैं, ते हैं आगे लास्ट में ते हैं, ठीक है। तो वो क्या आ जाएगा, दे प्ले, इसमें एस या ई एस नहीं लगेगा, तो ये सिंपली सेंटेंस बन जाएगा। अगर tense को सीरियसली पढ़ेंगे तो धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को मैं सिखाता जाऊंगा और पढ़ना पड़ेगा। जैसा कि मैंने बताया कहाँ पे सिंगुलर सब्जेक्ट में एस लगेगा और कहाँ पे ई एस लगेगा, ये अभी मैं आगे आपको बता रहा हूँ। तो स्टूडेंट, जैसा कि मैंने फॉर्मूला लिखा singular subject plus first form plus S या ई एस, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो भी होगी उस कौन सी वर्ब के साथ एस लगेगा और कौन सी वर्ब के साथ ई एस लगेगा सिंगुलर सब्जेक्ट के अंदर। तो इसका पता लगाने के लिए क्या होगा, वर्ब की जो भी फॉर्म होगी जिसके एंड में लास्ट में ओ हो, डबल एस हो, एस एच हो, सी एच हो या एक्स हो, तो उनके आगे तो ई एस लगता ही लगता है। क्या होता है, उनके लास्ट में ई एस जोड़ दिया जाता है वर्ब की फॉर्म में। जैसे कि मतलब वह वर्ब जिसके एंड में ऊपर लिखे, ये जो ऊपर लिखे हुए हैं O double S, S H, C H और एक्स लिखे हैं, उन लिखे लेटर्स आते हैं एंड में सबसे लास्ट में। जैसे मान लीजिए हो गया example W A S H, wash. Wash माने क्या होता है, धोना। तो इसमें क्या हो गया, एस एच आ गया। एस एच क्या आ गया, ये वाला आ गया। तो इसमें क्या लगा, हम इसका बनाएंगे वे धोता है, जो भी धोता है कपड़े मान लीजिए, तो वही वो आगे सेंटेंस बनानी है ऑब्जेक्ट में, धोता है, तो इसका आ जाएगा दे, नहीं वह धोता है, सिंगुलर के साथ ऐसा तो वह वह धोता है, तो क्या आ जाएगा ही वॉशेस, एस एच था तो इसके आगे ई एस लग जाएगा। अगर हम ये लिख देते हैं वह कपड़े, कपड़े क्या हो गया, धोता है, तो कपड़े क्या हो जाएगा, ये वाला चीज़। तो यहाँ पे लास्ट में वर्क ये क्या था, ऑब्जेक्ट हो गया, तो ऑब्जेक्ट कहाँ आ जाएगा, ही वॉशेस क्लोथ्स। ठीक है, पूरा सेंटेंस ये बन गया। नहीं तो सिर्फ क्या होगा, ही वॉशेस, वॉशेस में क्या हो गया, सिंगुलर सब्जेक्ट होने की वजह से क्या हो गया, ई एस लगाया। तो ई एस क्यों लगाया, क्योंकि इसके आगे एस एच था। तो जिसके आगे ये सेंटेंस, जिस भी वर्ब के लास्ट में O double S S H C H X आ जाता है तो उसके क्या लगाते हैं, उसमें हम ई एस लगा देते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में, सिंगुलर सब्जेक्ट जब यूज होता है तो। और सिंगुलर सब्जेक्ट Present Indefinite में क्या होता है, पहचान मैंने बताई दी, ता है, ती है, ते है, आना चाहिए। लेकिन अगर यही प्लूरल होगा तो उसके आगे एस या ई एस नहीं लगता। लेकिन लोगों को यही तो पता होना चाहिए एस कहाँ लगेगा और ई एस कहाँ लगेगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ तक तो मैंने समझा दिया कहाँ पर एस लगेगा और कहाँ पर ई एस लगेगा।
अब मैं आप लोगों से ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि tense मैंने स्टार्ट किया है तो tense को सीरियसली लेके अगर आप लोग मेरे साथ धीरे धीरे सीखेंगे तो मैं आप लोगों को tense बड़े प्यार से, बड़े आराम से, बड़े सिंपल तरीके से समझाऊंगा। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट ये है कि मेरी वीडियोस को अगर आपको समझ में नहीं आती, पॉज करके दोबारा से रिवाइंड करके दोबारा से सुनिए और समझिए। और tense इतना टफ नहीं है जितना लोगों ने tense को हुआ बना रखा है। अगर मेरे साथ आप tense धीरे धीरे सीखते रहेंगे और करते रहेंगे तो आप लोग tense बड़े प्यार से सीख सकते हैं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि आप लोगों को मेरा समझाया हुआ समझ में आता है तो मेरी वीडियोस को अपने फ्रेंड से, अपने रिलेटिव से, अपने जानने वालों से शेयर करिए तथा वीडियो को लाइक करिए। और अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट्स में बताइए कि सर हमें ये चीज़ दिक्कत आ रही है। यदि मैं तेज़ बोलता हूँ या बहुत तेज़ समझाता हूँ तब भी बताइए, अगर स्लो चल रहा हूँ तो स्लो के बारे में बताइए कि सर थोड़ा और तेज़ी से स्टार्ट करिए। मैं हर लेवल के लोगों के लिए basicenglish से स्टार्ट करके चला हूँ और चाहता हूँ कि मैं इंग्लिश बेसिक जो है वो लगभग मैं सभी लोगों को समझा दूँ। इसके बाद जब एडवांस लेवल में आएंगे तो अब एडवांस की बात करेंगे। फिलहाल ये बेसिक लेवल पे स्टार्ट मैंने कर रखी है और मैं चाहता हूँ कि आप सभी लोग इंग्लिश सीखिए मेरे साथ। धन्यवाद।